रहे हो, सेल बेच रहे हो, खेल बेच रहे हो, कोल बेच रहे हो, एलआईसी बेच रहे हो, बैंक बेच रहे हो, एयरपोर्ट बेच रहे हो, पोर्ट बेच रहे हो, एफसीआई बेच रहे हो, बिजली बेच रहे हो, पानी बेच रहे हो, सड़क बेच रहे हो, बीपीसीएल बेच रहे हो, पूरा हिंदुस्तान बेच रहे हो।
नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. मैं दो ऐसी खबरें लेकर आया हूं जिसको दिखाने की हिम्मत ना तो इस देश के टेलीविज़न में है ना अखबार में है। और जिन दो लोगों ने लिखी, मुझ में भी वो हिम्मत नहीं है, हो सकता है मुझे भी जेल में डाल दिया जाए, इसलिए जिन लोगों ने ये खबर लिखी है socialmedia पर, मैं उनको कोट करूंगा। लेकिन ये दोनों खबरें बहुत ज़रूरी है। एक खबर तो इस देश के bjp के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने ट्वीट किया है और दूसरी खबर दीपक शर्मा जो कि सीनियर पत्रकार है उन्होंने ट्वीट किया है। आप परेशान हैं महंगाई से, पेट्रोल की बढ़ती कीमतों से, आप बेरोजगार हैं, आपके पास नौकरी नहीं है, आप रोज कटौती करके जी रहे हैं, ज़रूरत के सामानों में कटौती कर रहे हैं, तो चिंता मत कीजिए। एक आपके लिए अच्छी खबर है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र modi का जो नया दफ्तर है उसके जो बनने के खर्चे थे उसमें बढ़ोतरी हो गई है। आप अंदाजा लगाइए कितने का दफ्तर बन सकता है? 100 करोड़, 200 करोड़, 500 करोड़? कहां फंसे हैं आप? भारत के विश्व गुरु बनाने वाले इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के नए दफ्तर का खर्चा है 1316 करोड़, मात्र 1316 करोड़। आपको पता है इसमें क्या-क्या होंगे? महंगाई के इस दौर में जब सरकार बचत करने की दुहाई दे रही है, वहीं पीएम modi का पीएमओ यानी उनका दफ्तर और महंगा बनेगा। पीएमओ को निर्माण का पुराना ठेका रद्द कर दिया गया है और नया टेंडर अब 1316 करोड़ का होगा। नए दफ्तर में 38 वॉच टावर और सुरक्षा के आधुनिक साजो सामान होंगे। आपको पहले से पता है नया संसद बन रहा है 22,000 करोड़ का। आपको पहले से पता है 8,000 करोड़ का उनका नया जहाज है। आपको पहले से पता है कि मेबैक, उन्होंने मर्सिडीज की जो नई कार ली है वो भी मैंने सुना है कि 8 करोड़ का है। अब इतना तो बनता है साहब, ये टीवी अखबार वाला आपको नहीं बताएगा। पता नहीं हमारे देश के प्रधानमंत्री का इतना शानदार दफ्तर बन रहा है, वो क्यों नहीं बताना चाह रहा है। मुझे लगता है देश को जानना चाहिए इस बात को। और अब वरुण गांधी की एक खबर, बहुत शानदार खबर है। आपको पता है इस देश में कितने सरकारी पद खाली हैं? मैं बताता हूं। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, हमें ऐसे ही पढ़ना सिखाया गया है। 60,82,130 सरकारी पद खाली है। अब कहां कहां क्या क्या खाली है वो सुन लीजिए।
केंद्र सरकार में नौ लाख दस हज़ार एक सौ तिरपन पद खाली हैं। पब्लिक सेक्टर में लगभग इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार, दस हज़ार लाख, दो लाख पद खाली हैं। हेल्थ सेक्टर में लगभग एक लाख अड़सठ हज़ार चार सौ अस्सी और आंगनबाड़ी की एक लाख छिहत्तर हज़ार। प्राथमिक शिक्षा में केंद्रीय और नवोदय विद्यालय में सोलह हज़ार तीन सौ उनतीस, प्राथमिक स्कूल राज्य में आठ लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ बिरानवे। उच्च शिक्षा हायर एजुकेशन में केंद्रीय यूनिवर्सिटी में अट्ठारह हज़ार छः सौ सैंतालीस, IIT, IIM, NEET, triple IT सोलह हज़ार छः सौ छियासी, अन्य आर्थिक शैक्षणिक संस्थान सोलह सौ बासठ, आर्मी एवं पुलिस। सोचिए सात जवान शहीद हो गए हमारे फिर से लद्दाख में। उनको नेशनल दस्तक की पूरी टीम की तरफ से उनकी शहीदी को सलाम। भारतीय सेना में एक लाख सात हजार पाँच सौ पद खाली हैं। सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स में इक्यानवे हजार नौ सौ उनतीस, स्टेट पुलिस में पाँच लाख इकतीस हजार सात सौ सैंतीस। अब जुडिशियरी कोर्ट कचहरी में कितने पद खाली हैं? उच्चतम न्यायालय चार, उच्च न्यायालय चार सौ उन्नीस। सोचिए सुप्रीम कोर्ट में चार पद खाली हैं, हाई कोर्ट में चार सौ उन्नीस और जिला और निचले कोर्ट में चार हजार नौ सौ उनतीस और बाकी स्टेट में तीस लाख पद, मतलब टोटल साठ लाख आठ हजार साठ लाख बिरासी हजार एक सौ तीस पद जो है वो खाली है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये वरुण गांधी कह रहे हैं। इन पर जाके केस दर्ज करवाइए, इनको गिरफ्तार कीजिए। और इसी को लेकर सूर्य प्रताप सिंह शाही ने लिखा है, जो रिटायर्ड आईएएस है सूर्य प्रताप सिंह, जब पाँच सौ रुपये महीना और पाँच किलो राशन देकर ही वोट खरीदा जा सकता है तो फिर साठ लाख नौकरियां देने का बोझ सरकार क्यों उठाए? और जो इन दोनों से खुश नहीं है उन्हें खुदाई के काम पर लगा ही दिया है। अमृत काल में रोजगार की क्या जरूरत है? तंज कर रहे हैं लोग। रणविजय सिंह कह रहे हैं, कल प्रधानमंत्री ने कहा था ड्रोन, एक बार उन्होंने कहा था खिलौना, खिलौना पर भाषण दिया था, पता चला अंबानी ने खिलौना का बिजनेस शुरू किया है। अब प्रधानमंत्री कल ड्रोन की बात कर रहे थे, अब पता चला है कि ड्रोन अडानी ने 50% ड्रोन बनाने वाली कंपनी में इन्वेस्ट किया है। तो हमारे प्रधानमंत्री को ये लोग मार्केटिंग वाले कह रहे हैं, मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे तो ये तस्वीर बहुत पसंद आई। जो लोग घोड़ी पर नहीं चढ़ने दे रहे हैं, गुजरात में एक शख्स हाथी पर चढ़ के शादी कर रहा है, ऑब्वियस बात है बहुजन समाज का होगा और बाबा साहब की तस्वीर है।
जब खुदाई शुरू है तो कहाँ कहाँ खुदाई होगी आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। Tirupati Balaji, Shri Jagannath, Buddha Vihar of past claim, professor Algbe, एक नागपुर के प्रोफेसर, उन्होंने कहा कि Shri Jagannath temple in Puri, Tirupati Balaji temple in Tirumala Andhra Pradesh, Pandharpur, Kanchipuram Tamil Nadu, Mahakali Ujjain, where Buddha Vihar, ये सब बुद्ध विहार थे, खुदाई करवाइए, ये इनका कहना है। और ये द लोकमत टाइम्स में खबर छपी है। तो मैं फिर कह रहा हूँ, सब कुछ एक तरफा नहीं चल रहा है। और सोचिए, शाहरुख खान के बेटे को किस तरह से फंसाया गया था, अब वो निर्दोष साबित हो गए हैं। आप कल्पना कीजिए, इस देश में जब शाहरुख खान के बेटे के साथ ऐसा हो सकता है तो हमारी आपकी क्या हैसियत है। मैं इसलिए कह रहा हूँ, इस देश के टीवी और अखबार जिसमें सवर्ण समाज के लोग हैं ज़्यादातर, उन्होंने आपके ही नेताओं को आपके ही नज़रों में बदनाम कर दिया। लालू यादव, mayawati, कांशीराम, मुलायम सिंह यादव, इन सबको बदनाम कर दिया। अब आजकल मुसलमानों को बदनाम किया जा रहा है। तो ये, ये सबसे बड़ी खबर थी। और ये देखिए, एक और दुखद खबर है, दो सवर्ण मुसलमान ने कामले नाम के एक शेड्यूल कास्ट बॉय की इसलिए हत्या कर दी क्योंकि वो एक उनकी सिस्टर से प्यार करते थे। ये बहुत गलत है, इसको रोकना चाहिए। और modi जी ने ड्रोन में क्यों ड्रोन उड़ा रहे थे? क्योंकि 50% इन्वेस्टमेंट है, एनडीटीवी कह रहा है, इनको जेल भेजिए। और नौकरी वाली खबरें आज खूब वायरल हो रही है। रेलवे ने गैर संरक्षा श्रेणी के इक्यानवे हजार पद खत्म किए जो फोर्थ ग्रेड के थे। और एक नुपुर शर्मा है, bjp की प्रवक्ता हैं, उन्होंने बहुत ही धार्मिक भावनाएं आहत करने वाला बयान दिया है दूसरे धर्म के लोगों पर, उनकी गिरफ्तारी नहीं होगी। सोचिए, प्रोफेसर रतन लाल की गिरफ्तारी हो सकती है जबकि वो अभी hindu हैं, वो अपने ही धर्म के कर्मकांड के खिलाफ बात कर रहे हैं तो उनकी गिरफ्तारी हो सकती है, लेकिन कोई दूसरे धर्म का आदमी तीसरे धर्म की आलोचना कर दे तो उस पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। तो ये सच्चाई है और ये आपको समझना पड़ेगा जो socialmedia पर वायरल है। और ये देखिए राजधानी समाचार, एक मध्य प्रदेश से राजधानी समाचार का ट्विटर अकाउंट है, उस पर नज़र रखिए, क्या शानदार खबरें चलती है। ये बोर्ड देख लीजिए, मध्य प्रदेश आदिवासी वित्त विकास निगम में कितने आदिवासियों ने नौकरी की है, अधिकारी बने हैं, वो पूरा लिस्ट दिया है, एक भी नहीं दिख रहा है। और socialmedia पर एक वीडियो वायरल हो रहा है आज संजय सिंह का,
रहे हो, सेल बेच रहे हो, खेल बेच रहे हो, कोल बेच रहे हो, एलआईसी बेच रहे हो, बैंक बेच रहे हो, एयरपोर्ट बेच रहे हो, पोर्ट बेच रहे हो, एफसीआई बेच रहे हो, बिजली बेच रहे हो, पानी बेच रहे हो, सड़क बेच रहे हो, बीपीसीएल बेच रहे हो, पूरा हिंदुस्तान बेच रहे हो।
ये सबसे ज़्यादा आज वायरल है socialmedia पर। और ये वो बिहार का बालक है, बच्चा मासूम है, इसका चेहरा बल, चलिए देखने दिखा दीजिए किस तरह से इनको लोग टॉर्चर कर रहे हैं पत्रकारिता के नाम पर। ये भी बहुत ज़्यादा वायरल है।
और कुछ बोलना है? और कुछ बोलना है? और कुछ बोलना है? चलिए ए ऑन कीजिए, कंक्लूड करने दीजिए हमको अपना बात, हमको अपना कंक्लूड करने दीजिए। दिखाइए इधर, दिखाइए इधर, फोकस कीजिए।
और ये तस्वीरें जरूर चेहरा इनका वायरल कीजिए, माफ़ कीजिएगा, ब्लर कीजिए। गोंड जिला के ब्राह्मण नहीं, जिले में व्याप्त भ्रष्टाचार के लिए आवाज़ उठाने वाले, मैं नाम भी नहीं चाहता हूँ, पुलिस ने इनको नंगा करके मारा है त्रिपाठी जी को। ये बहुत ही अपराध है, गलत है। मैं अपने एडिटर से रिक्वेस्ट करता हूँ कि इनका चेहरा ब्लर करें और नंग धरंग दिखाना ठीक नहीं है। और सोचिए ये तमाम खबरें हैं। अब बात एक डीएम की, एक खिरवार साहब और डुग्गा दो कलेक्टर थे कुत्ता घुमाने वाली। मैंने पहले ही बताया है कि वहाँ कानून ही था, नियम था दिल्ली सरकार का कि सात बजे तक ही स्टेडियम में प्रैक्टिस करा सकते हैं। इसलिए खिरवार और डुग्गा जो हस्बैंड वाइफ है वो कभी-कभी जाते थे। एक को भेज दिया गया लद्दाख, एक को भेज दिया गया अरुणाचल। सोचिए ये, ये जाति का मैटर है। वहीं एक और socialmedia पर कलेक्टर का वीडियो वायरल हो रहा है, नाम है उनका उदयन मिश्रा। अब सोचिए जो खाना खा रहे हैं कलेक्टर साहब, उसका दाल देख लीजिए, सब्जी देख लीजिए। इसीलिए दिलीप मंडल ने लिखा है, बहुत सही लिखा है कि भात पंचुच्छर दाल, हम लोग को इसको सरकारी दाल कहते हैं, आलू बिहार के मिड डे मील में अंडा केला कुछ नहीं देते हैं क्या? ये खाकर बिहार के बच्चे तो भयंकर कुपोषित रह जाएंगे। एक मिड डे मील का बजट कितना है बिहार में? जिस दिन डीएम खा रहे हैं उस दिन ये बना है, तो बाकी दिन सोचिए एक कलेक्टर खा रहा है तब उसमें दाल में पानी है, सब्जी नहीं है, बाकी दिन क्या होता होगा? लेकिन सवर्ण पत्रकार इनको कलेक्टर साहब के लिए तारीफ की पुल बांध रहे हैं। मैं इसीलिए कह रहा हूं कि इस देश के S C S T O B C minority को अपने नज़रिए से सोचना पड़ेगा। इस मार्केटिंग को समझने की कोशिश कीजिए, नहीं तो आप कहीं ना कहीं फेल हो जाएंगे। और एक दूसरी खबर देखिए, सोचिए आर्यन खान अब बड़ी हो रहे हैं और पुराने ट्वीट, और ये गिन्नी माही, आप सब जानते हैं भारत की उभरती हुई स्टार गायिका हैं गिन्नी माही। इन्होंने लिखा है, feeling so grateful today I got my degree of bachelor of, bachelor of arts in first position. शानदार आवाज़ की मालकिन हैं, बहुजन गीत भी गाती हैं, फिल्म इंडस्ट्री में भी दुनिया भर में उनको लोग बुलाते हैं, दुनिया के कई देशों में जा चुकी हैं और उन्होंने टॉप किया है बैचलर ऑफ आर्ट्स में। तो गिन्नी माही को नेशनल दस्तक की पूरी टीम की तरफ से बधाई बधाई। और ये बाबा का चेहरा याद है आपको? अभी कह रहे हैं कि मक्का मदीना की हो जांच, वहाँ था शिव मंदिर। ये बाबा पहले महिलाओं को गाली गलौज करने के आरोप में गिरफ्तार हो चुके हैं। तो यह आजकल आजकल एजेंडा चल रहा है। और ये तमाम बड़ी खबरें हैं जो socialmedia पर वायरल था, इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि socialmedia ही सच्चा मीडिया है, socialmedia ही bahujanmedia है। और अब बात निधि रतन की, National Dastak की महिला रिपोर्टर जिसके जिसके वीडियो socialmedia पर वायरल हो रहे हैं, ट्विटर पर वायरल हो रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि उन्होंने कॉलर पकड़ा है, जो आरोपी है वो उनके साथ बदतमीजी करके भाग रहा था, उन्होंने असिस्ट किया और उसको पकड़ा कि मैं पुलिस बुलाऊंगी, और इसी में वो उनको पकड़ने की लगातार कोशिश कर रहे थे और वो भाग रहे थे, जिसमें कंप्लेन भी दर्ज है। मैं फिर कह रहा हूं कि आपको, आपको समझना पड़ेगा कि एक महिला पत्रकार के साथ जब झुंड बना के बदसलूकी की जाएगी तो उन्होंने जो हिम्मत दिखाई है, रेसिस्ट किया है, वो काबिल तारीफ़ है। निधि रतन का कहना है कि वो भागने की कोशिश कर रहे थे और मैंने उनको पकड़ा है। और अब दूसरी खबर ये देख लीजिए, एक फिल्म आ रही है लाल सिंह चड्ढा। दिलीप मंडल लिखते हैं कि आमिर खान की जो फिल्म है वो फॉरेस्ट गंप में राष्ट्रपति पर आधारित है। फॉरेस्ट गंप एक शानदार फिल्म आई थी। फॉरेस्ट गंप में राष्ट्रपति कैनेडी गंप से पूछते हैं कि अमेरिकी होना उसे कैसा लगता है। गंप इस पर जवाब देने की जगह कहते हैं कि मुझे पेशाब करने जाना है। क्या आमिर खान लाल सिंह चड्ढा में नरेंद्र modi के साथ यही करते नजर आएंगे? फॉरेस्ट गंप यूं ही महान फिल्म नहीं है, महान फिल्में असंभव को दिखाने का साहस रखती है। तो सोचिए लाल सिंह चड्ढा को लेकर एक तो पहली बात कि भारत अब जो मुंबई में जितने सिनेमा बन रहे हैं वो सब कहीं ना कहीं से कॉपी पेस्ट हो रहे हैं, और कॉपी पेस्ट में भी अपने हिसाब से, सहूलियत के हिसाब से आपको लगता है कि कोई आज का फिल्मकार सरकार से और सत्ता से सवाल पूछ ले? आपको क्या लगता है? मोहम्मद अली की एक कोट्स आपको सुनाता हूं। जब वियतनाम युद्ध हो रहा था तो अमेरिका में मैंडेटरी था कि हर किसी को सेना में शामिल होकर वियतनाम से लड़ना है। जब मोहम्मद अली दुनिया के महान बॉक्सर ने उनको जब कहा गया तो उन्होंने कहा कि पहले मैं उन वियतनामियों को क्यों मारने जाऊं जिनको मैं जानता नहीं हूं, पहले मैं उनको मारूंगा अगर मुझे मारने का मौका मिले जिन्होंने मुझे रंग के आधार पर गुलाम बनाया। मतलब वहाँ अश्वेतों को गुलाम बनाया जाता था। लेकिन आज भी भारत में ये तस्वीर देख लीजिए, पैर में ताला लगा दिया गया है, चेहरा नहीं दिखा सकते हैं, ब्लर करके मेरे एडिटर दिखाएंगे। राजस्थान की खबर है जहां एक शेड्यूल कास्ट के युवक को पैर में बांध दिया गया है, मतलब चैन से बांध दिया गया है, क्योंकि उन्होंने बंधुआ मजदूरी से इनकार किया था। आपको नहीं लगता इस देश में बहुत सारे गम, बहुत सारे मोहम्मद अली की ज़रूरत है जो अपने अधिकारों के लिए असर्ट करें? आपकी प्रतिक्रिया क्या है? अपनी प्रतिक्रिया जोड़ दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।